स्वागत है दोस्तों एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कल के होने वाले मैच साउथ अफ्रीका वर्सेस नीदरलैंड। यहाँ दोस्तों आज के इस मैच में मैं आपको dream11 prediction बताने वाला हूँ साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड के बीच जो होने वाला कल का मैच है। इसमें आपको मैं एग्जैक्ट आपको प्लेइंग इलेवन बताने वाला हूँ। आपको dream11 किस तरह का प्लेइंग इलेवन बनाना है, क्या कॉम्बिनेशन रखना है, ये सब आपको मैं इस एक वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले अगर जब टीम बनाने के लिए जाते हैं तो यहाँ पे आपको ज़रूरत होती है, आपके पास 22 प्लेयर होते हैं टोटल, जिसमें से आपको 11 प्लेयर सेलेक्ट करने होते हैं और वो 11 प्लेयर में आपको wicket keeper, batsman, allrounder, bowler तीनों आपको सेलेक्ट करने होते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका बनता है एक परफेक्ट प्लेइंग 11। लेकिन उस परफेक्ट प्लेइंग 11 को बनाने के लिए आपको यहाँ पे कुछ ट्रिक्स यूज करने होते हैं, कुछ वहाँ पे आपका माइंड यूज करना होता है, उसके बाद ही आप उस प्लेइंग 11 को तैयार कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको वो प्लेइंग 11 बताने वाला हूँ जो आपको डायरेक्ट ग्रैंड लीग जिता सकता है। आपके जो चांसेस हैं वो ग्रैंड लीग में जीतने के ज़्यादा बढ़ जाएंगे, जो आपको मैं ट्रिक बताने वाला हूँ और जिस तरह के मैं आपको प्लेइंग 11 बना के देने वाला हूँ। दोस्तों जो कल का ये मैच है ये धर्मशाला में होने वाला है और आज आपको मैं उस धर्मशाला क्रिकेट ग्राउंड के जो पिच रिपोर्ट है, वहाँ का जो वेदर रिपोर्ट है, ये भी आपको मैं बताने वाला हूँ। यहाँ पे सिंपल आपको अगर आपको पिच रिपोर्ट जाना है, क्या एवरेज स्कोर रहता है उस ग्राउंड पे और पिच किसके फेवर में ज़्यादा रहता है, पेसर्स, स्पिनर्स या बैट्समैन के फेवर में ज़्यादा रहता है। उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे गाइड का ऑप्शन आ रहा है, गाइड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। गाइड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद मैच स्टेट्स पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद सबसे टॉप पे आप देखेंगे साउथ अफ्रीका वर्सेस नीदरलैंड का ऑप्शन आ रहा है, जिसमें से आप इनका जो साउथ अफ्रीका के लास्ट 5 मैचेज हैं उसमें इन्होंने अपने पांचों मैच जीते हैं। और अगर नीदरलैंड की बात करें तो 3 मैच इनको इसमें जिसमें इनको 3 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है और 2 में इन्होंने जीत हासिल किया है। यहाँ पे दोस्तों अगर आपको साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड के जो पिछले लास्ट के 5 मैच हैं उसके आपको रिकॉर्ड देखना है तो ये भी यहाँ से दे सकते हैं। साउथ अफ्रीका ने जो लास्ट के 5 मैच जीते हैं उसमें उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को हराया है, श्रीलंका को हराया है, ऑस्ट्रेलिया को एक बार फिर से हराया है, ऑस्ट्रेलिया को हराया है और ऑस्ट्रेलिया को हराया, मतलब बड़ी टीम को इन्होंने हराया है। इसी के साथ अगर आप नीदरलैंड की तरफ जाएंगे तो नीदरलैंड जो न्यूजीलैंड से हारा है, पाकिस्तान से हारा है, श्रीलंका से हारा है, स्कॉटलैंड से इन्होंने जीत हासिल किया है। उसके बाद इन्होंने ओमान को भी हराया था। तो इस तरह से यहाँ से आप किसी भी टीम का जो उनके लास्ट 5 मैचों का जो रिकॉर्ड है वो यहाँ से देख सकते हैं। आगे हम बात कर लें दोस्तों, यहाँ पे जो हेड टू हेड का ऑप्शन है, इनमें से 3 मैच खेले गए हैं, जिनमें से 2 मैच साउथ अफ्रीका के पास गया है, एक मैच नो रिजल्ट में गया है। मतलब नीदरलैंड यहाँ पे साउथ अफ्रीका से दोनों मैच अपने हार गया है। और जो साउथ अफ्रीका नीदरलैंड के खिलाफ जो मैच हुए हैं वो भी रिकॉर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद सिंपल आप बैक कर देना। अब आपको हम यहाँ पे बताते हैं कि क्या पिच रिपोर्ट क्या रहता है, वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। पिच रिपोर्ट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जो पिच है वो बैटिंग पिच है।
धर्मशाला का जो स्टेडियम है काफ़ी छोटा है, जो पिच का जो डायमेंशंस है वो उससे पता चलता है कि पिच उतना लंबा नहीं है, जो बाउंड्रीज़ हैं वो छोटी हैं, जिससे कि इसमें बैट्समैन को ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है वहाँ पे। जो ये गुड फॉर पेस, पेसर्स को ये मदद कर सकता है पिच। वेदर जो है रनी बरसात होने के वहाँ पे चांसेस हैं, वहाँ पे बारिश होने की संभावना है। अगर इनकी एवरेज रन स्कोर की बात करें तो यहाँ पे दो सौ छाछठ एवरेज रन स्कोर है। यहाँ पे टोटल विकेट बहत्तर गिरे हैं और पे, पेसर्स को यहाँ पे चवालीस और स्पिनर्स को अट्ठाईस मिले हैं। मतलब यहाँ पे पेसर्स को ज़्यादा मदद मिलने वाला है in comparison to spinners. Spinners को यहाँ पे सिर्फ अट्ठाईस विकेट मिले हैं, मतलब स्पिनर की यहाँ पे पिटाई हो सकती है। यहाँ पे व्यू मोर पे क्लिक करके आप जो टॉस हिस्ट्री वो दे सकते हैं। टॉस विनर ऑप्शन, जो पहले टॉस जीता है वो बॉलिंग का ऑप्शन का चेस करना पसंद है। Toss bowling first fifty percent chances रहते हैं इनके मैच जीतने के। तो इस तरह जो भी टीमें टॉस जीतेंगी, अगर साउथ अफ्रीका जीती तो नो डाउट वो बैटिंग भी ले लेंगे तो वो नीदरलैंड के ऊपर भारी पड़ सकते हैं, या अगर चेस करते हैं तो भी बहुत बड़ा टोटल नहीं मिलने वाला है साउथ अफ्रीका को नीदरलैंड के खिलाफ, क्योंकि साउथ नीदरलैंड और साउथ अफ्रीका का जो बॉलिंग अटैक है काफ़ी अच्छा है, तो नीदरलैंड के जो बैट्समैन हैं उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। दोस्तों इस तरह से ये रहा आपका पिच रिपोर्ट, आपका वेदर रिपोर्ट और आप पिच किसको सपोर्ट करने वाला है ये मैंने आपको बता दिया है। सबसे पहले आप dream11 पर मैच लगाने के लिए जाइए तो सबसे पहले आपको पिच रिपोर्ट देख लेना है। आप यहीं से अपनी स्ट्रेटजी बनाना शुरू कर देते हैं। जब आप dream11 मैच लगाने के लिए जाइए, आप डायरेक्ट आप dream11 का ऐप खोला, आपने टीम बना लिया और टीम लगा लिया। ऐसे आप जो है ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग या हेड टू हेड जो भी लीग लगाएंगे वो आप मैच में आप जीत नहीं पाएंगे। आ, अगर आपको ग्रैंड लीग जीतना है, सिंपल आपको क्या करना है, जो ट्रिक्स मैं बता रहा हूँ, आपको सबसे पहले पिच रिपोर्ट देखना है। पिच रिपोर्ट देखने के बाद आ, किसके फेवर में है पिच, साथ ही साथ क्या वहाँ के जो वेदर कंडीशन है वो आपको वहाँ पे देख लेना है। और उनके जो लास्ट के पाँच रिकॉर्ड है और पिछले और भी पिछले लास्ट फाइव ईयर के रिकॉर्ड है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। हेड टू हेड जो रिकॉर्ड है यहाँ भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब आ जाते हैं हम टीम पे। अगर यहाँ पर साउथ अफ्रीका पहली बैटिंग करती है दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको बैट्समैन और ऑलराउंडर पे ज़्यादा प्रेफर रहना है, क्योंकि हाई स्कोरिंग गेम हो जाएगा अगर आ, अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करती है तो। पहली बैटिंग में साउथ अफ्रीका अच्छे खासे रन खड़े कर देगी, लेकिन हाई स्कोरिंग गेम मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि जो पहली इनिंग रहेगी अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करती है तो वो हाई स्कोर बना सकती है। नीदरलैंड का जो है परफॉर्मेंस साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में काफ़ी अच्छा नहीं है और लास्ट के उनके जो मैचेज हैं वो भी उतने अच्छे नहीं गए हैं, उनके प्लेयर्स ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए हैं। उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि हाई स्कोरिंग गेम हो सकता है अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करता है तो।
अब बात कर लेते हैं हमारे पास जो विकेट कीपर का ऑप्शन है उसमें हम सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे क्विंटन डिकॉक को सेलेक्ट कर लेते हैं। हेनरी क्लासन को भी हमारे पास ऑप्शन है, हम इनको अभी रोक के रखते हैं। आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पे बैट्समैन की। बैट्समैन में हम यहाँ पे रसी वेंडर डसन के साथ जाते हैं। टेम्बा बमुआ का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है। मिलर आपको ये लास्ट में देखने को मिलेंगे। अगर पहली इनिंग आती है तो अब मिलर का बैटिंग देखने का ज़्यादा मिल सकता है, चांसेस हो सकता है। लेकिन अगर सेकेंड इनिंग आता है तो वहाँ पे आप मिलर को अगर आपने टीम में रखा है तो उसको आप वहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं। ये टॉस होने के बाद जब लाइन अप आउट होता है उसके बाद आपको ये देख लेना है। अगर आप ने मिलर को सेलेक्ट कर रखा है और साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग करती है तो आपको यहाँ से मिलर को आप ड्रॉप कर सकते हैं, उनकी जगह आप हेनरिच क्लासिन के साथ जा सकते हैं। हेनरिच क्लासिन मिलर से पहले बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे। तो इस तरह से आप टेम्बा बमुआ के साथ जा सकते हैं, लेकिन हम टेम्बा बमुआ के साथ नहीं जाएंगे। हम यहाँ पे हेनरिच क्लासिन को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद बैट्समैन में हमें एक नीदरलैंड की तरफ से भी बैट्समैन चाहिए होगा। ऑलराउंडर की बात करें तो एडन मार्करम, बीलेट, मार्को एनसेन, यहाँ से हमारे पास तीन ऑलराउंडर हो गए हैं। अब हम बॉलिंग की बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ से अगर साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग करती है तो ज़्यादा विकेट लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं साउथ अफ्रीका टीम के। तो आपको उसी तरह से टीम के प्लेयर सेलेक्ट करना है। कगिसो रबाडा हो गए, यहाँ पे तरबेज शम्सी होंगे, केशव महाराज हो गए, और तीन हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है साउथ अफ्रीका के बॉलर। और जो है अब यहाँ पे हम एक सेलेक्ट कर लेते हैं नीदरलैंड का बॉलर। आपको किसी भी प्लेयर का यहाँ पे प्रोफाइल देखना है तो उसके प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे उनके डिटेल सारे आ जाएंगे, क्या उनके क्रेडिट पॉइंट हैं, क्या उन्होंने पॉइंट लास्ट मैच में अर्जित किया है, वो सब आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आ जाता है बारी कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने का। कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के जब चांस आ जाता है तो हमें यहाँ पे एक बार फिर से गाइड का ऑप्शन जाना है। यहाँ पे ग्रुप टीम का ऑप्शन है। यहाँ पे भी बहुत सारे लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टन अपने सेलेक्ट किए हैं। यहाँ से दो तीन लोगों का जो प्रेडिक्शन है वो उसमें आपको देख लेना है कौन किसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया है। उसी तरह से आपको इसमें आपको अपने कैप्टन वाइस कैप्टन सिलेक्शन करना है। कैप्टन वाइस कैप्टन के अकॉर्डिंग ही आप ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग और हेड टू हेड लगा सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यह जो पहला प्रेडिक्शन है 1.4 लाख लोगों ने इनको पिक किया है। इन्होंने कैप्टन डिकॉक बनाया है, वाइस कैप्टन बीडी लीड को बनाया है। इसी तरह से और भी आप देखेंगे तो बहुत से लोगों ने बीडी लीड को बनाया है, एडन मार्करम को भी बनाया है, क्योंकि एडन मार्करम आपको थर्ड नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो इस तरह से कैप्टन वाइस कैप्टन का बात आता है तो यहाँ पे आप देखेंगे इनको 40.6% लोगों ने पसंद किया है।
तो मेरा भी जो चॉइस है दोस्तों वो डिकॉक के साथ है। यहाँ पे आप देखेंगे बी डी लीड को जो पॉइंट्स मिले हैं 279 पॉइंट्स हैं और इनके जो परसेंटेज है 20.47% है। तो यहाँ पे इनके चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं वाइस कैप्टन के। हम यहाँ पे वाइस कैप्टन के लिए एडन मार्करम के साथ जा सकते हैं। एडन मार्करम बॉलिंग भी कर सकते हैं और साथ ही साथ अच्छी बल्लेबाजी भी कर रहे हैं और फॉर्म उनका बहुत ही अच्छा है। अगर पहले बल्लेबाजी आती है तो एडन मार्करम आपके लिए अच्छा चॉइस रहेंगे वाइस कैप्टन का और कैप्टन के लिए क्विंटन डिकॉक का। अगर पहले बॉलिंग करती है तो आप जो है कैप्टन और वाइस कैप्टन में चेंजेस कर सकते हैं। कैप्टन आप डिकॉक की रख सकते हैं, वाइस कैप्टन में आप रबाडा को बना सकते हैं या फिर आप एडन मार्करम के साथ भी जा सकते हैं। उसके बाद आपको टीम सेव कर देना है। सेव करने के बाद मैं आपको अपनी टीम यहाँ पे दिखा देता हूँ। जो मेरी टीम है कुछ इस प्रकार है। यहाँ पे क्विंटन डिकॉक कैप्टन है, हेनरिच क्लासिन है, रसी वंडर है, एम आउट डाउड है, एडन मार्करम है, बी लीड है, मार्को यानसन है, पी वैन बीक है, केशव महाराज है, रबाडा है, सैमसी है। हमारे पास एक दो तीन चार पाँच बॉलर के ऑप्शन है साउथ अफ्रीका की तरफ से और दो बॉलर के ऑप्शन है नीदरलैंड की तरफ से। तो इस तरह से दोस्तों जो मैंने टीम बनाया है ये आप इस टीम को ग्रैंड लीग में लगा सकते हैं। अगर आपको कुछ चेंजेस करने हैं, टॉस होने के बाद लाइनअप आउट होता है, उसके बाद आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं। हो सकता है कोई इंजरीज होती है तो कोई प्लेयर यहाँ से नहीं खेलता है तो आप उसको इन आउट कर सकते हैं, उस प्लेयर को रिमूव कर सकते हैं और एक और आप एक्स्ट्रा प्लेयर यहाँ पे रख सकते हैं। आप यहाँ पे आपको बैकअप का भी ऑप्शन मिल जाएगा, आप बैकअप भी यहाँ से ऐड कर सकते हैं। देखिए ये बैकअप का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपको डाउट है कि आप टॉस होने के बाद आपके पास चांसेस नहीं है कि आप जो है आप कहीं बिजी हैं तो आपका ऐड बैकअप काफ़ी काम आने वाला है। बैकअप में आपको जो पहले फर्स्ट प्रायोरिटी पर आपको उसी को रखना है जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अगर आपका कोई प्लेयर मिसिंग होता है तो उसकी जगह इस प्लेयर ये प्लेयर आपकी उस टीम में अवेलेबल हो जाए। और सेकंड नंबर पे आपको बी टू नंबर पे आपको उसी प्लेयर को रखना है जो सेकंड प्रायोरिटी आप जिसको देंगे। इसी तरह से आपको चार प्लेयर सेलेक्ट कर ले।